आप सभी को मेरा आदाब, मुश्कार जैसा मैंने आते ही कहा था कि आज की शाम मेरी शाम नहीं है ये मुबारत वेगम साहिबा की शाम है हम आज यहां सरफ इन्हें सुनने आए हैं और मेरा काम आज जो है वो मानिक में मुझे जो सौपा है वो फिल इन्द ब्लांक जैसे मैंने पहले कहा कि च्यूंकि हमें जरा से उनकी उम्र का लिहाज है करना ही है और उन्होंने कहा कि वह अट स्ट्रेच वह जादा नहीं गा सकती है तो इसलिए मैं सर्फ बीच में खाना पूरती कर रही हूं और शाम दरसल उन्ही की है जैसा मानिक आपको बता ही चुके है तो मैं आपको कुछ एक-दू चीजे शुरू में सैगल सहाब की और पंकज मानिक सहाब की सुनाती है और फिर हम मुबारक बेगम साहिबा को कहींगे यहां तश्रीफ लाएंगे शांत जी इजाज़त है मुबारक बेगम साहिबा इजाज़त है कोई गलती हो तो मैं माज़च चाहांगे ए काति बे तकदीर मुझे इतना बता दे ए काति बे तकदीर मुझे इतना बता दे क्यों मुझे से खफा है तू क्या मैंने किया है ए काति बे तकदीर मुझे इतना बता दे क्यों मुझे से खफा है तू क्या मैंने किया है औरों को खुशी मुझे को फकत दर्द औरंज और हम दुनिया को हसी और मुझे रोना दिया है क्या मैंने किया है क्या मैंने किया है क्यों मुझे से खफा है तू क्या मैंने किया है हिसे में सब के आई है हिसे में सब के आई है रंगीन बहारे बदबफिया लेकिन मुझे शीशे में उतारे पीते हैं पीते हैं लोग रोज और शब मसरतों की मैं मैं हूं कि सदा खुने जिगर मैंने पिया है क्या मैंने किया है क्यों मुझे से खफा है तू क्या मैंने किया है क्या मैंने किया है था जिनके दम कदम से ये आबाद आशियां वो चह चहाती वो चह चहाती बुल बुले जाने गई कहा जुगनू की चमक है न सितारों की रोशनी इस धूप पंधेरे में है मेरी जान पर बनी क्या थी क्या थी खता के जिस की सजा तूने मुझे को दी क्या था हुना के जिस का बजला तूने लिया है क्या मैंने किया है क्यों मुझे से ख़पा है तूं क्या मैंने किया है कर दो कर दो